सोलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आज हम बात करने वाले हैं Samsung Galaxy M thirty S के बैटरी प्रॉब्लम, Battery issue के बारे में। फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि Samsung Galaxy M thirty S में यहाँ पे Android ten and one U two का अपडेट मिल चुका है और Android 10 update के मिलने के बाद मैं काफ़ी दिनों से नोटिस कर रहा हूँ कि यहाँ पे Samsung Galaxy M thirty S में जो बैटरी है ये बहुत ही जल्द चार्ज नहीं हो पा रहा है। हमारा Samsung Galaxy M thirty S का बैटरी जो है मतलब जल्दी जल्दी फास्ट चार्जिंग का जो इसमें सपोर्ट दिया था वो फास्ट चार्जिंग इसमें नहीं हो पा रहा है। तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि क्या आपके Samsung Galaxy M thirty S में भी ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है या नहीं ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है? तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा कि Samsung Galaxy M thirty S में आपके जब Android ten and one U two के अपडेट के बाद यहाँ पे आप अपना फ़ोन अपडेट कर लिए हैं तो आप अपडेट करने के बाद यहाँ पे आपको ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है या फिर नहीं मिल रहा है, तो हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ऐसा प्रॉब्लम आपको देखने को, अपना ऐसा प्रॉब्लम फेस करने को आपको मिल रहा है या नहीं। क्योंकि मैं यहाँ पे Android 10 update के बाद यहाँ पे देख सकते हैं, Android 10 update के बाद यहाँ पे मेरा बैटरी मतलब मैं चार्ज में लगाए रहता हूँ लगाए रहता हूँ और मेरा बैटरी बहुत जल्द यहाँ पे चार्ज नहीं हो पा रहा है। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि इसमें एक Android 10 update के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिला है, उसको आप इनेबल करके आप अपना फ़ोन को चार्ज करिए, आपका बैटरी फास्ट चार्ज होने लगेगा। अदरवाइज़ उसको इनेबल करने के बाद भी आपका बैटरी फास्ट चार्जिंग नहीं हो पा रहा है। तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि ऐसा प्रॉब्लम आपके मोबाइल में भी ऐसा इशू आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो मैं आपको यहाँ पे डिवाइस केयर में जाकर दिखा दे रहा हूँ बैटरी में कि वो कौन सा ऑप्शन है आपको जो वो Android 10 update होने के बाद वो उसको इनेबल करना है जो डिसेबल रहता है। तो आपको जाना है बैटरी में। बैटरी में जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं नीचे फास्ट केबल चार्जिंग, तो ये पहले शायद ये डिसेबल रहता है, तो इसको आपको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद अपने फ़ोन को चार्ज करके देखना है कि आपका फ़ोन फास्ट चार्ज हो पा रहा है या नहीं। मैं काफ़ी दिनों से परेशान हूँ, मुझे लग रहा है कि ये सिर्फ मेरे मोबाइल में ही ऐसा फेस करने को मिल रहा है क्योंकि बैटरी चार्ज नहीं हो पा रहा है जल्दी। तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि आपके मोबाइल में भी ऐसा प्रॉब्लम है, तो मैं इस पर एक और डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा कि इसको कैसे फिक्स किया जाएगा। तो तब तक के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।